पत्राव कांड का मुखारूपी शहजाद फरार है पुलिस तमाम इलाकों में दबिश दे रही है लेकिन शहजाद मिलनी रहा और अब पुलिस ने लिया एक और बड़ा फैसला शहजाद को पकड़ने के लिए पुलिस ने जो फैसला लिया है पुलिस को लग रहा है कि शहजा पूलिस फिर एक बार एक्षन में पहले हवेली टूटी और आप शहजात को पकड़ने के लिए घटना वाले दिन के बाद से ही पुलिस जो है लगातार टीमों को भेज कर कोशिश कर रही है लेकिन शहजाद पकड़ से दूर है यहां तक कि रात में पुलिस चेकिंग करती है यूपी से लगे हुए बौडरों पर वाहनों की जहां पर कहा गया पुलिस को इंपुट् में लाथा जारी करने से पहले कि शहजाद दूसरे देश भाग सकता है यही वज़े है कि पुलिस ने अब तक पकड़ में नहीं आये शहजाद के लिए अब इनाम घुशित कर दिया है और जो भी अभी फरार आरूपी है अग्यात आरूपी है उनके खिलाब दस्यार रोप हजार रोपे का इनाम जो है पुलिस ने घोशित किया है और दसजार रोपे का इनाम घोशित करने के बाद खबर ये भी कि पुलिस की टीमें तमाम इलाकों में दबिश देगी और पुलिस जो है अकेले MP में नहीं देश के बड़े-बड़े शहरों में भी शहजाद को ढू और पुलिस भी अब शहजात को पकड़ने के लिए यह बड़ा फैसला कर चुकी है दस अजार के इनाम का एलान किया गया है और पुलिस को लग रहा है कि शहजात जल्दी गृफ्ट में होगा आप देखते रहें एंपिताइश अधरपुर से आप तक फ़र पहुंचा ही लोक झाल